Good morning class ninth. बच्चों, अभी तक हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा सवैये। तो आज हमारा नेक्स्ट चैप्टर है कैदी और कोकिला। ठीक है? तो ये इसके जो लेखक हैं वो हैं माखनलाल चतुर्वेदी। तो आज हम पहले थोड़ा सा इनका संक्षिप्त में जीवन परिचय जानेंगे और तब हम आगे कविता को पढ़ेंगे। तो माखनलाल चतुर्वेदी जी बहुत ही प्रसिद्ध कवि हैं। इनका जन्म मध्य प्रदेश के होशंगाबाद ज़िले के बाबई गाँव में हुआ था। कब हुआ था? 1889 में। ठीक है? तो ये जब 16 वर्ष के थे, तब ये शिक्षक बन गए थे। ये बहुत ही तीव्र बुद्धि वाले व्यक्ति थे। तो इन्होंने 16 वर्ष की अवस्था में ही शिक्षण कार्य स्टार्ट कर दिया था। लेकिन उनका मन जो है, इस कार्य में नहीं लगा। फिर उन्होंने बाद में अध्यापन का कार्य छोड़ा, पढ़ाना छोड़कर इन्होंने एक पत्रिका का संपादन किया। उस पत्रिका का नाम इन्होंने क्या रखा? प्रभा। माखनलाल चतुर्वेदी जो हैं, देशभक्त कवि और एक प्रखर पत्रकार थे। मतलब इन्होंने जो कविताएँ लिखी वो देशभक्ति के ऊपर लिखी और पत्रकारिता भी इन्होंने देशभक्ति के ही ऊपर की है। जो इनके लेख हैं, सब ये आज़ादी से संबंधित हैं। तो उन्होंने जिन पत्रिकाओं का संपादन किया, वे हैं कर्मवीर और प्रताप। ठीक है, ये और पत्रिकाएँ हैं जिनका इन्होंने संपादन किया। 1968 में इनका देहांत हो गया। अब थोड़ा सा हम इनकी कृतियों के बारे में जान लें कि इनकी कौन कौन सी कृतियाँ हैं जो इन्होंने लिखी हैं। इसमें इनकी प्रसिद्ध कृतियाँ हैं हिम किरीटिनी, साहित्य देवता, हिम तरंगिणी, वेणु लो गूंजे धरा। इन्हें जो है इनकी कृतियों के लिए पद्म भूषण और साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया। ये सम्मान जो है बहुत कम लोगों को, जो प्रकांड विद्वान होते हैं, उनको ही ये सम्मान मिलते हैं। माखनलाल चतुर्वेदी जी ने जो है अपनी रचनाओं में राष्ट्रीय भावना को कूट कूट के भरा है। आप उनकी कोई भी कविता, कोई भी लेख पढ़ेंगे तो उसमें किस चीज़ के दर्शन होंगे? राष्ट्रीय देशभक्ति।
लोगों को इन्होंने अपनी आ, अपने लेख, अपनी कविताओं के माध्यम से जागृत किया है। उन्होंने स्वतंत्रता की चेतना के साथ देश के लिए त्याग और बलिदान की भावना को भी जगाया है। जो उनके लेख मिलते हैं तो वो सिर्फ़ हमें ये, उसमें हमें यही देखने को नहीं मिलता कि अरे वाह, ये कितने अच्छे देशभक्त थे। लेकिन वे उनकी कविताओं से हमें प्रेरणा मिलती है कि हम भी अपने देश के लिए कुछ करें। हमारे मन में भी बलिदान की भावना जागृत हो, ऐसी कविताएँ ये लिखते थे। इसलिए उन्हें एक भारतीय आत्मा कहा जाता है। तो इनका उपनाम क्या था? इनको एक भारतीय आत्मा का उपनाम दिया गया। इस उपनाम ने से उन्होंने कविताएँ भी लिखी। अपना जो इनको उपनाम दिया गया होता है ना, जो जिस काम में आगे बढ़ता है तो उसको उसी के अनुसार जाना जाता है। तो इन्होंने उसमें भी भारतीय आत्मा में भी कविताएँ लिखी। वे एक कवि कार्यकर्ता थे और स्वाधीनता आंदोलन के दौरान कई बार जेल गए। ऐसे नहीं है कि सिर्फ़ उन्होंने घर में बैठ के कविताएँ लिखी, लोगों को जागृत किया। इन्होंने उन आंदोलनों में हिस्सा भी लिया, स्वतंत्रता आंदोलन में हिस्सा भी लिया, जिसके फलस्वरूप वे कई बार जेल में गए। उन्होंने भक्ति, प्रेम और प्रकृति संबंधी कविताएँ भी लिखी हैं। बहुत ही इनकी सुंदर कविताएँ हैं, जहाँ पर हमें भक्ति, प्रेम और प्रकृति का मेल भी दिखाई देता है। ठीक है तो यहाँ पर चतुर्वेदी जी की कविता में शिल्प की तुलना में भाव को अधिक महत्व दिया गया है। उन्होंने जो है ऐसी कविताओं को लिखा है जो लोगों तक आसानी, लोग उसके भाव को आसानी से पहचान पाए और जो एकदम से दिल को छू जाए। इस तरह की उन्होंने कविताओं का प्रयोग किया है। यहाँ पर जो कविता लिखी है, कैदी और कोकिला, ये बहुत ही लोकप्रिय कविता रही। ठीक है, और कैदी और कोकिला, कैदी एक मनुष्य हो गया, कोकिला एक पक्षी हो गया। तो इन दोनों का उन्होंने किस तरह से कविता के माध्यम से स्वतंत्रता आंदोलन में उनका सहयोग बताया है, ये हमें कविता के माध्यम से पता चलेगा। इन्होंने यहाँ पर भारतीय स्वाधीनता सेनानियों के साथ जेल में, जब जो भारतीय स्वतंत्रता सेनानी थे, जब अंग्रेज़ उनको पकड़कर जेल में डाल देते थे तो उनके साथ वहाँ कैसा व्यवहार किया जाता था, कितना दुर्व्यवहार, कितना मार्मिक वो दृश्य होता था, उसको उन्होंने अपने कविता के माध्यम से प्रकट किया हुआ है।
तो बच्चों, आप आज इसमें आप इनका जीवन परिचय करोगे माखनलाल चतुर्वेदी जी का, और नेक्स्ट वीडियो में मैं, हम ये कविता पढ़ेंगे, उसका भाव स्पष्ट करेंगे और तब उसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो आज आपने अपनी उसमें नोटबुक में इनका जीवन परिचय करना है। Thank you.